True Balance से हम लोन कैसे लेते हैं, चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले दोस्तों True Balance app को आपको फ़ोन में डाउनलोड करना होगा। तो इस ऐप को लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और दोस्तों यहाँ पे True Balance से लिख रहे हैं कि पाँच हज़ार से लेकर हम वन लाख रुपए तक का लोन दे देते हैं, वो भी इंस्टेंट, ठीक है, वो भी तुरंत लोन दे देते हैं। और यहाँ पे नीचे क्यों लिखते हैं, इसमें दो प्रकार की लोन होता है, जैसे एक अपना एक कैश लोन होता है, दूसरा यहाँ पे अगर बात की जाए तो लेबर लोन होता है, यानी ओनली फॉर केवाईसी में मिल जाता है। अगर हमें पाँच हज़ार से वन लाख रुपए तक का लोन अगर चाहिए चाहिए तो इसमें हमें बैंक स्टेटमेंट डालने की आवश्यकता पड़ता है। तो आइए जान लेते हैं कि हम इसमें बैंक स्टेटमेंट कैसे अपलोड करते हैं, मुझे कितना का लोन मिलेगा, मुझे कितना सैलरी मिलता है, उस सैलरी के हिसाब से मुझे इसमें लोन कितना मिलेगा। तो इस वीडियोस में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने True Balance app को ओपन कर लिया है, मोबाइल के स्क्रीन इधर साइड में आपको दिख रहा होगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने True Balance app का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया हूँ, वहाँ से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने इसको सीधा मैं अप्लाई पर मैं क्लिक करूँगा, फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के इसमें लॉगिन आप कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको इस पर देखने को नहीं मिलेगा। एन बी एफ सी से रजिस्टर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे पचास हज़ार से पचास हज़ार टू वन लाख तक मैं अप्लाई करूँगा। अप्लाई पर जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा मुझे कितना का लोन मिलता है या नहीं मिलता है। तो यहाँ पे देखिए मुझे यहाँ पे ए, लोन जो है यहाँ पे वन लाख रुपए तक का जो लिमिट है मुझे यहाँ पे दे दिया गया है। यहाँ पे देखिए मैं इसे अगर करता हूँ वो एक लाख रुपए में, तो इसमें इंटरेस्ट कितना लगता है, एम आई कितना महीने का बनेगा। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पे अगर एक लाख रुपया इस ऐप से लोन लेता हूँ तो यहाँ पे अगर सिलेक्ट बारह मंथ करता हूँ तो बारह मंथ में मुझे जिसका एम आई आएगा दस हज़ार चार सौ सात रुपये आएगा। टू पॉइंट फोर परसेंट यानी कि महीने का इंटरेस्ट इसमें लगता है, साल का इंटरेस्ट नहीं लगता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसमें जो इंटरेस्ट जो हमें देना पड़ेगा टू पॉइंट फोर परसेंट का, यानी कि हमें ये महीने का इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, साल का ये इंटरेस्ट समझिएगा नहीं, ठीक है। इसके बाद हमसे कहा जाएगा कि आप नेक्स्ट कर दीजिए। तो अगर आपको देखिए यहाँ पे अगर लोन आपको लेना है एक लाख रुपये तक का, तो अगर आपको कम लेना है तो आप कम बेसी ऐसे ऐसे कर सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे कम नहीं लेना है, मैं वन लाख रुपये तक का लोन यहाँ पे लेने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे जिसका एम आई आएगा दस हज़ार सात चार सौ सात रुपया, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसके बाद मैं ने-, नेक्स्ट कर, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक किया तो मुझसे कहा जा रहा है कि आप किस लिए लोन लेना चाहते हो, मेडिकल, बिजनेस। यहाँ पे एक अपना यहाँ पे सिलेक्ट आपको करना पड़ेगा रीज़न। चलिए मैं यहाँ पे एक सिलेक्ट कोई सा भी कर, कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ इन्वेस्टमेंट पर मैं क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मुझसे कहा जा रहा है कि क्या आप शादीशुदा है या मैरिज है या सिंगल है। तो देखिए हम तो शादीशुदा हैं तो हम मैरिज पर क्लिक करेंगे, अगर आप सिंगल हैं तो सिंगल पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसके बाद में नीचे की ओर जो आएंगे तो यहाँ से आपसे पूछा जाएगा आप कितने क्लास पढ़े लिखे हैं भाई साहब। तो भाई साहब हम सेकेंडरी स्कूल टेंथ क्लास हैं, तो हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे।
कि यहाँ से आपसे पूछा जाएगा क्या सेल्फ वांटेड क्या रेंटेड पर, तो यहाँ पे रेंटेड पे हमें सेल्फ वांटेड पे हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद आपसे कहा जाएगा do you have a job, तो आप सैलरीड सैलरीड है कि सेल्फ एम्प्लॉय है कि स्टूडेंट है कि हाउस हाउस वाइफ है, आप जो भी हैं आपको यहाँ पे एक सिलेक्ट कर लेना है। अगर हाउस वाइफ है तो हाउस वाइफ पे आपको क्लिक कर लेना है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉय हैं तो सेल्फ एम्प्लॉय पे आपको क्लिक कर लेना है। अगर आप सैलरीड वाला है मेरे जैसे हैं तो आप सैलरी सैलरी वाले हैं तो सैलरी वाले पे क्लिक कर लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ से what is your employment type पे आपका रोजगार प्रकार क्या है, यानी कि आपका रोजगार प्रकार क्या है, रेगुलर एम्प्लॉयर, गारंटी एम्प्लॉयर। तो हम यहाँ पे दोस्तों रेगुलर एम्प्लॉयर हैं तो हम इस पर रेगुलर एम्प्लॉयर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमसे कहा जा रहा है, तो मैंने आपको पीछे ही रिपीट किया था इस वीडियोस में कि अगर हम कैश लोन लेंगे पाँच हज़ार से लेकर वन लाख रुपए तक का लोन जो लेंगे तो इसमें मुझे स्टेटमेंट देने की आवश्यकता पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मुझसे कहा जा रहा है आप कितने समय से काम कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए how long have you been working, तो आप कितने दिन आप कितने समय से काम कर रहे हैं। तो भाई साहब आप जितने समय से काम कर रहे होंगे कंपनी में, चाहे मान के चलिएगा हम एक कंपनी में काम नहीं करते हैं, कंपनी हम छोड़ छोड़ के काम करते हैं, तो पूरा आपका एक्सपीरियंस बन जाता है। उस एक्सपीरियंस के आधार पर तीन से पाँच साल आप या छः से दस साल, तो मेरे जो एक्सपीरियंस है मैं छः से दस साल का लिख देता हूँ, ठीक है। इसके बाद हमारा जो है यहाँ पे कंपनी का आपको नेम डाल देना है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ ऑप्शन है what what's the name of your company of shop, तो आपको कंपनी आपकी कंपनी की या दुकान का नाम क्या है, तो आपको यहाँ पे अपना कंपनी का नाम यहाँ पे एंटर कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट वाली ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट वाले जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप इसमें से आपका इंडस्ट्री कौन सा है, आपको फूड सर्विस है या आप किस क्षेत्र में उपयोग में काम करते हैं, उसका यहाँ पे आपको एक यहाँ पे इंटर कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि देखिए अगर यहाँ पे अगर हमारा जो जो भी मैं जॉब कर रहा हूँ जहाँ पे इसमें नहीं आ रहा है तो लास्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है अदर इंडस्ट्रीज। तो ठीक है, तो हम अदर देखिए हमारे पास यहाँ पे मीडिया भी आ गया है तो हम मीडिया पर भी क्लिक कर सकते हैं, लेकिन मुझे मीडिया पर क्लिक नहीं करना है क्योंकि बहुत सारे हमारे दोस्त हैं वो मीडिया नहीं होंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे अदर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इससे हमसे यहाँ पे भी हमें क्या करना है, आप किस प्रकार का कार्य करते हैं आपसे का पूछा जाएगा, व्हाट इज़ योर जॉब, मतलब आप किस प्रकार का जॉब करते हैं। तो देखिए भाई साहब आप जो भी प्रकार का जॉब करते हैं तो यहाँ पे अगर इसमें आता है तो अच्छी बात है, अगर शॉप है वो आपका खुद का तो शॉप पे क्लिक कर देंगे। अगर सेल मार्केटिंग का आप अर्जेंट है तो आप सेल मार्केटिंग अर्जेंट पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैं तो यहाँ पे अदर हूँ तो मैं अदर पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद यहाँ पे मुझसे कहा जाएगा कि आप जो भी जॉब करते हैं उसका यहाँ पे लिख दीजिए। तो चलिए हम लिख देते हैं W E L D E R welder, ठीक है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद हमसे कहा जाएगा How much your average monthly income, यानी कि आपकी जो औसत मासिक आय कितनी है, आपकी जो महीने में आपकी इनकम कितनी है, आप मतलब महीने का कितने कमा लेते हैं। तो देखिए मैंने आपको पीछे भी वीडियो में बताया है कि आपको इसमें इसमें आपको स्टेटमेंट देने की ज़रूरत पड़ेगा। तो इसके बाद यहाँ पे देखिए ये बोल रहे हैं कि ठीक है कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इसके बाद हमसे कहा जा रहा है मैक्सिमम यहाँ पे देखिए पच्चीस हज़ार यहाँ पे I disclose you the monthly hold income generate than the पच्चीस हज़ार, यानी कि आपका इनकम अगर पच्चीस हज़ार रुपया है, अगर आपका मंथली इनकम अगर तीन हज़ार पच्चीस हज़ार रुपया है तो आपको वन लाख रुपये तक का लोन इंस्टेंट मिल जाएगा True Balance app से, अगर आप पच्चीस हज़ार कमाते होंगे तो। अगर हम मान लीजिए कि पंद्रह से बीस हज़ार कमाते हैं तो हो सकता है बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार तक लोन हमें यहाँ से प्रोवाइड मिल जाएगा यहाँ से मुझे, ठीक है। तो अब मैं, मैं यहाँ पे बोल रहा है कि आप कितना कमाते हो, तो भाई साहब मैं यहाँ पे सत्रह हज़ार डाल देता हूँ। चलो सत्रह हज़ार मैंने यहाँ पे डाला। इसके बाद यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप नेक्स्ट कर दीजिए। तो चलिए हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। हमसे अब कहा जा रहा है कि when to your the receive your monthly income, आपकी यहाँ पे लिख रहे हैं आप अपने मासिक के मासिक आय कब प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको तीन महीने तक का स्टेटमेंट आपको देना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे देखिए कितने तारीख तो कितने मासिक को, तो जो भी है आपको यहाँ पे तीन मैं थर्ड तारीख को मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद आपसे कहा जाएगा how do you receive your income, आप मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है how do you receive your income, यानी कि आपने जो आप जो सैलरी उठाते हैं, पैसा जो कमाते हैं, वो पैसा आपका बैंक अकाउंट में आता है या आपको चेक मिलता है या आपको कैश मिलता है। अधिकार अब अधिक ज़्यादा लोगों को यहाँ पे अब बैंक अकाउंट में ही सैलरी मिलता है, ठीक है। तो हम बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। अगर आपको कैश मिलता होगा, बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं कि उनको कैश मिलता होगा, ठीक है। तो अगर आपको कैश मिलता है तो कैश वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। मुझे अगर चेक मिलता है तो बैंक चेक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो मेरे पास जो है यहाँ पे बैंक अकाउंट में मिलता है तो मैं बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। अब यहाँ से आपसे पूछा जाएगा have your experience loan है बिफोर, क्या आपने पहले लोन का अनुभव किया है, यानी कि इनके कहने का मतलब ये है कि आपने कभी लोन उठाया है, आपने लोन का कभी आनंद उठाया है या नहीं। अगर नहीं है तो नो पर क्लिक करेंगे, अगर हाँ तो यस पर क्लिक करेंगे। तो मैं यस पर क्लिक करूँगा। इसके बाद हमारे ईमेल आईडी पे जो भी होगा वेरिफिकेशन किया जाएगा। तो यहाँ पे मुझे एक ईमेल आईडी यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। चलिए ईमेल आईडी मैं यहाँ पे एंटर कर दिया हूँ। मैं ईमेल आईडी को मैं यहाँ पे ब्लर कर दिया हूँ दोस्तों। यहाँ पे एजुकेट माई लोन पर क्लिक करूँगा। तो चलिए अब यहाँ पे देखिएगा, अब यहाँ पे GPS turn on your GPS on करना पड़ेगा। तो टर्न ऑन पर हम क्लिक कर देते हैं, ओके पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद देखते हैं आगे का इंटरफेस कैसा आता है, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए मुझे जो है यहाँ पे अभी मेरा नेट थोड़ा स्लो है तो इसके लिए थोड़ा सा ये हो गया है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे इसे मैं कट करता हूँ, फिर से इसे रिफ़्रेश करता हूँ और इसके बाद थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसे जो भी मेल आईडी है हमारा यहाँ पे ले लेता हूँ। इसके बाद नेट स्लो है थोड़ा मेरा इसका, और वेरीफाई अदर ईमेल तो नहीं, मेरा यही ईमेल वेरीफाई कराना है। इसके बाद हम इस पर क्लिक करते जाते हैं, चलिए क्लिक करते जाते हैं, ये थोड़ा सा रिफ़्रेश होगा। तो देखिए ये हमारा your loan is under recruiter में चला गया है। अभी ये तुरंत अभी नोटिफिकेशन हमारे पास आएगा कि देखते हैं कि हमारे को कितना लोन अप्रूव मिलता है, True Balance loan मिलता है या नहीं, देख लेते हैं True Balance में लोन हमें मिल पाता है या नहीं। आप लोगों को जो भी है मैं यहाँ पे live proof दिखाने वाला हूँ। तो देखिए True Balance एक अच्छी ऐप है, इस ऐप से आप लोन ले सकते हैं। एक एन बी एफ सी से रजिस्टर ऐप है, इस ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। तो देखिए मैंने True Balance app से मुझे कितना का भी लोन अप्रूव है, तो देखिए नोट यहाँ पे लिखा हुआ एक ऑप्शन आता है, देखिए True Balance एक नोट मेरे को मैसेज भी आ गया। यहाँ पे इन्होंने क्या कर दिया, रिजेक्ट किया, क्या किया। तो देखिए ये अभी हमारा लगभग ये your can the other loan with high approval chance chance, तो ये मुझे लगता है यहाँ पे कैश लोन जो है हमें नोट एलिजिबिलिटी मुझे यहाँ पे दिखा दिया गया है। ठीक है, कोई बात नहीं है, क्योंकि आप अब हम हमने आपको बताया था कि देखिए हमारा जो इनकम है सत्रह हज़ार है, यहाँ पे पच्चीस हज़ार वो इनकम मांग रहे थे, इसके लिए हमारे को यहाँ पे इन्होंने लिख दिया नीचे कि नोट एलिजिबिलिटी, मतलब आप, आप इस लोन के लिए एलिजिबिलिटी नहीं हो। ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे मुझे दूसरा लेवल you loan तीन एम आई में मुझे पे करने वाला जो लोन है यहाँ पे मुझे दे दिया गया है कि एक हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक आप यहाँ पे ले सकते हैं। चलिए इसको हम प्रोसेस करके देखते हैं कि इसमें हमें लोन मिलता है या नहीं। तो इसमें क्या दिखाता है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे यहाँ पे लोन जो है लेवल you loan, यानी कि लोन पंद्रह हज़ार से लेकर यानी कि दो से तीन मंथ के लिए मिलेगा, टू पॉइंट फोर परसेंट का एनुअल, यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट के एनुअल। चलिए इसे हम गेट स्टार्ट पर क्लिक करते हैं। तो गेट स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद मुझे जो लोन सेंसर जो मुझे सिलेक्ट हुआ है, ये लोन मुझे जो है तीन हज़ार का मिला है, यानी कि इकतीस सौ चालीस रुपये का लोन मिला है। इकतीस सौ चालीस रुपये का मुझे लोन मिला है। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे देखिए मैंने तीन रिक्वायरमेंट में मतलब तीन महीने मुझे इसे पे करना है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी है कि आप True Balance app से लोन कैसे ले सकते हैं। अगर आपको कैश लोन लेना है True Balance app में कैश लोन जो ऑप्शन है, इसमें कैश लोन के लिए हमें पच्चीस हज़ार रुपया इनकम होनी चाहिए। अगर कैश लोन में अगर आपका बीस हज़ार भी इनकम मंथली है तो भी आपको वहाँ पे कैश लोन आपको मिल जाएगा। ठीक है, लेकिन आपको चौदह हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार, सत्रह हज़ार अगर सैलरी होगा तो दोस्तों आपको वहाँ पे नोट एलिजिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे मेरे साथ हुआ। ठीक है, तो दोस्तों मैंने इस पर फुल जानकारी आपको इस वीडियोस में दे दी है। तो दोस्तों छोटी सी वीडियोस में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं कोई हम नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों।